दिल्ली के करोल बाग स्थित बापा नगर इलाके में एक 3 मंजिला इमारत के गिरने से अफरा तफरी का माहौल बन गया है। यह हादसा सुबह 9:11 पर हुआ, जिसमें मलबे के नीचे कई लोगों के दबे होने की आशंका जताई गई थी। राहत कार्य में जुटी एजेंसियों ने अब तक 12 लोगों को सुरक्षित बाहर निकाला है। दिल्ली पुलिस के मुताबिक इस दुर्घटना में एक व्यक्ति की दुखद मौत हो गई है। इस घटना की जानकारी मिलते ही दिल्ली फायर सेवा की 5 दमकल गाड़ियां मौके पर पहुंच गई। घटनास्थल पर पहुंची टीमों ने तुरंत राहत और बचाव कार्य शुरू किया। अंबेडकर गली हिल मार्केट स्थित इस पुरानी इमारत का एक हिस्सा गिरने से स्थानीय लोगों में दहशत का माहौल है। राहत कार्य अभी भी जारी है और मलबे में कुछ और लोगों के फंसे होने की आशंका बनी हुई है। दिल्ली के नई मुख्यमंत्री आतिशी ने इस हादसे को गंभीरता से लेते हुए तुरंत कार्रवाई के आदेश दिए हैं। उन्होंने जिलाधिकारी को निर्देश दिए कि घटनास्थल पर सभी पीड़ितों और वहां के रहने वाले लोगों की पूरी मदद की जाए, साथ ही घायलों को जल्द से जल्द इलाज मुहैया कराने की व्यवस्था की जाए। मुख्यमंत्री ने इस दुर्घटना के कारणों की जांच के लिए भी आदेश जारी किए हैं। मुख्यमंत्री ने दिल्ली वासियों से अपील की है कि अगर किसी भी निर्माण से जुड़ी समस्या या हादसे की आशंका हो तो तुरंत प्रशासन और नगर निगम को सूचित करें, ताकि समय रहते उचित कार्रवाई की जा सके। उन्होंने यह भी बताया कि उन्होंने MCD mayor शैली ओबेरॉय से बात की है और हर संभव मदद का आश्वासन दिया है। दिल्ली पुलिस के मुताबिक यह पुरानी इमारत करीब 25 वर्ग गज के क्षेत्र में स्थित है। इस इमारत की स्थिति काफी जर्जर थी, जो इस दुखद हादसे का मुख्य कारण मानी जा रही है। दमकल विभाग और स्थानीय लोगों से सहयोग से अब 12 लोगों को मलबे से सुरक्षित बाहर निकाला जा चुका है, जबकि बाकी लोगों की तलाश जारी है।